घर पहुंचते ही चौपाल पर बैठी भीड़ को देखकर ब्रजेश का पारा और चढ़ गया। चौधरी साहब के समय तो चौपाल पर भीड़ होना कोई बड़ी बात नहीं थी, मगर चौपाल महीनों से जो सूनी पड़ी थी उस पर अब जो चौधरी साहब के भिगते ही इतनी ज़्यादा भीड़ हो गई। जिसने भी सुना वह अपने पैर नहीं रोक सका और ब्रजेश को देखकर बैठी हुई भीड़ एकदम से खड़ी हो गई। ब्रजेश सर झुकाए दबे पैर हवेली की तरफ बढ़ता गया और सविता मालती और सुभाष के साथ हवेली के अंदर थी। ब्रजेश कुछ पूछता तो नहीं है, लेकिन सामने खड़ी सविता उसे किसी चुड़ैल से कम दिखाई नहीं दे रही थी। दीवार के सहारे खड़ी हुई लाठी उसने उठा ली। ब्रजेश ने आव देखा न ताब, उसका हाथ घूमा और एक लाठी सविता की कमर पर पड़ी। सविता चीखती हुई जमीन पर गिर गई। ब्रजेश लाठी घुमाता रहा। सविता छटपटाकर चीखती रही। मालती और सुभाष भी सविता को बचाने की कोशिश करने लगे। दोनों बच्चे ब्रजेश के पैरों से चिपक गए। ब्रजेश के सिर पर खून सवार था। बच्चों को उसने इधर उधर किया और दे दनादन सविता पर लाठी बरसाता चला गया। सविता की चीख पुकार सुनकर गांव के लोग भागे। सबने मिलकर ब्रजेश को पकड़ा। तब तक सविता पर सैकड़ों लाठी पड़ चुकी थी। सविता दर्द से छटपटा रही थी, जैसे रेत में मछली। कुछ लोगों ने सविता को उठाकर चारपाई पर डाला। तब तक ब्रजेश घर से निकल गया। ब्रजेश अपने पिता को ढूंढने की पूरी कोशिश कर रहा था। वह अपने पिता को ढूंढने लगा। लोगों से पूछताछ भी की, कसाई कहाँ का था, बाबूजी को लेकर किधर गया। पूछते पूछते कुछ भी सुराग मिले तो ब्रजेश आगे बढ़ता गया। कुछ सुराग और मिलते गए। चारपाई पर किसी मरीज को लेकर दो आदमी इधर गए थे, तो जो भी बताता ब्रजेश उसी दिशा में बढ़ जाता। अंधेरा घना होता गया, सुराग मिलना भी बंद हो गया। आगे कोई राह नहीं सूझी तो ब्रजेश वापस लौट आया और भूखे पेट ही चौपाल पर सो गया। लाठी की मार से सविता को तोड़कर रख दिया था। शरीर में भयंकर दर्द हो रहा था। हाथ पैर उठ नहीं रहे थे। जरा सा भी हिलने डुलने पर सविता दर्द से छटपटा जाती। मालती ने हवेली में दीपक तो जला दिया, मगर खाना पीना नहीं बना, ना किसी ने खाया। सन्नाटा हवेली में ऐसे पसरा था जैसे घर में कोई मौत हो गई हो। सुबह जगते ही ब्रजेश तो बाबूजी की खोज में घर से निकल गया। सविता की हालत देखकर कुछ लोग बैलगाड़ी में डालकर उसे अस्पताल लेकर पहुंचे। एक्सरे देखकर डॉक्टर ने बताया, एक हाथ और एक पैर की हड्डी टूट गई है। हाथ पर तो प्लास्टर से काम चल जाएगा, मगर पैर का ऑपरेशन करके प्लेट डालनी पड़ेगी। पूरे इलाज में पैंतीस हजार खर्च हो जाएंगे। इधर ब्रजेश ने पूरे दिन हाथ पैर फेंके भागदौड़ की, मगर अपने बाबूजी का उसे कोई सुराग नहीं मिला।
हार थक कर वह घर लौट आया। बाबूजी के ना मिलने का दुख उसके चेहरे पर झलक रहा था। घर आने पर मालूम हुआ कि सविता अस्पताल में भर्ती है। कहते हैं ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि। भगवान जब कुछ दुख दरिद्र देता है तो उसकी मति पहले ही हर लेता है। वही सविता के साथ हुआ। चौधरी साहब को बेचकर, जो चौधरी था उसका तो क्षेत्र में नाम था, बिकने की खबर जल्दी पुलिस थाने तक पहुंच गई। सविता से पूछताछ करने या पुलिस का धंधा करने वाले पुलिस दल आ पहुंचा। चौधरी साहब के समय में अलग बात थी, अब चौधरी साहब नहीं थे। अपराध तो हुआ ही है, कुछ धंधा होना निश्चय है। पूछताछ के लिए पुलिस पहुंची। गांव में आकर मालूम हुआ कि सविता तो अस्पताल में भर्ती है, ब्रजेश ने उसकी हड्डियां तोड़ दी हैं। अपराध एक की जगह दो हो गए। सविता के साथ साथ घरेलू हिंसा, मारपीट और हड्डी तोड़ने के अपराध में ब्रजेश को भी जेल जाना संभव था। पुलिस ने अपनी तफ्तीश शुरू कर दी। दोनों के बयान दर्ज किए गए जो अपराध श्रेणी में आते थे। चौधरी साहब तो थे नहीं। पुलिस दोनों पर गिरफ्तारी का दबाव बनाने लगी। गांव के कुछ लोगों ने सोच विचार में पड़कर मामले को रफा दफा करवाया। दोनों वारदात में पुलिस को चालीस हजार रुपये देकर मुक्ति मिल गई। जेल जाकर मुकदमा लड़ने से तो चालीस हजार देने में ही समझदारी थी। चौधरी साहब के अधिकारियों तक पहुंचती। उनके सामने यदि यह केस होता तो शायद पुलिस नहीं आती, क्योंकि उनका उठना बैठना पुलिस के साथ था। और पंद्रह हजार रुपये घर में रखे थे। पच्चीस हजार रुपये उधार लेकर पुलिस से मुक्ति पाई और पैंतीस हजार की व्यवस्था अभी भी अस्पताल के लिए करनी थी। कहते हैं ना, आ बैल मुझे मार। पाँच हजार में चौधरी साहब को बेचकर मिले थे और पिछहत्तर हजार तक ठिकाने लग गए। अब सविता भी अस्पताल के बेड पर पड़ी हुई कराह रही थी। अब उसकी भी जो मती मारी गई थी। सविता अस्पताल में थी। अब जो अस्पताल के लिए जो व्यवस्था करनी थी पैसे की, वो सब ब्रजेश को ही करना था। कहते हैं ना, भगवान जब देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है और लेता है तो चमड़ी उधेड़ कर। उसकी लाठी में आवाज़ नहीं होती। बाबूजी को गए अभी दो ही दिन हुए थे। ब्रजेश को तो चांद तारे नजर आने लगे। बाबूजी कुछ साथ लेकर भी नहीं गए थे। घर का सब माल घर में था। फसल बेचकर तो बाबूजी ने रुपए घर में ही रखे थे, मगर घर का खर्च भी रहा और खर्च करते करते अब तक सिर्फ दस हजार रुपये बचे थे। पाँच हजार वह कसाई दे गया था। वही पंद्रह हजार रुपये और पच्चीस हजार उधार लेकर पुलिस का झंझट टूटा। मगर पैंतीस हजार अस्पताल के लिए कहाँ से आएंगे? इतनी बड़ी रकम कौन उधार देगा? पच्चीस हजार ही रामफल ने बड़ी मुश्किल से दिए थे। पुलिस को देने की मजबूरी थी, इसलिए उसने चार दिन के लिए दिए थे। चार दिन बाद कौन सी फसल बिकेगी? चार दिन तक पच्चीस हजार रामफल को वापस करने हैं, पैंतीस हजार अस्पताल में भरने हैं और साठ हजार की व्यवस्था करना ब्रजेश को पहाड़ खोदने जैसा लग रहा था। बाबूजी के आगे तो कोई चिंता नहीं थी। कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, सब बाबूजी को ही देखना था। वह होते तो यह पिछहत्तर हजार का दंड क्यों पड़ता?
ब्रजेश को अब अपनी गलती पर पछतावा हो रहा था, मगर सविता ने काम ही ऐसा कर दिया। अगर नहीं करती तो यह पहाड़ क्यों ऊपर टूटता? दंड तो मिलना ही था। अब कैसे भी हो, साठ हज़ार की व्यवस्था तो करनी थी। ब्रजेश को कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। घर में रखे सोने के आभूषण लेकर वो बाज़ार में सुनार की दुकान पर पहुँच गया। सोना परखने के बाद जो सुनार ने वज़न तोला, पंद्रह तोले सोना है, बट्टा काटकर कुल नब्बे हज़ार बनते हैं, दे दूँ? मुझे तो मात्र साठ हज़ार रुपए की ज़रूरत है, अधिक ले गया तो घर में खर्च हो जाएँगे। ब्रजेश ने कहा तो इसमें से कुछ गहना वापस दे दो, साठ हज़ार की कीमत का सोना ले लो। सुनार ने कहा, ठीक है, कुछ महीने की ही समस्या है, दो तीन महीने बाद फ़सल आ जाएगी। अगर दो तीन महीने बाद व्यवस्था हो जाए तो फिर तुम यह जेवर क्यों बेच रहे हो? सुनार कहने लगा, गिरवी रख दो, साठ हज़ार ले जाओ, फ़सल आ जाए तब छुट्टा देकर अपना सोना वापस छुटा लेना। सुनार ने भी जो ब्रजेश को सलाह दी तो सुनार की सलाह ब्रजेश को अच्छी लगी। सोना बेचकर खरीदना हाथी के मुँह में गन्ने निकालने के बराबर है। फ़सल इतनी तो हो जाएगी, सूद सहित भुगतान हो जाएगा। बेचने के बाद सोना खरीदना मुश्किल काम है, इसलिए उसने सुनार से पंद्रह तोला सोना गिरवी रखकर दो प्रति सैकड़ा प्रति माह के सूद से साठ हज़ार रुपये ले लिए और अपने घर चल दिया। पच्चीस हज़ार उसने रामफल के चुकता करने के बाद ब्रजेश ने पैंतीस हज़ार रुपये जो अस्पताल भिजवा दिए। गुस्से के कारण ब्रजेश खुद अस्पताल नहीं गया। पड़ोस के ही कुछ लोग सविता के पास थे। ब्रजेश अब तक भी सविता की हरकत से उभर नहीं पाया था। ऊपर से पिछहत्तर हज़ार का यह चूना और लग गया। दस दिन अस्पताल में रहने के बाद सविता छुट्टी होकर घर वापस आ गई। हाथ पैरों पर प्लास्टर लगा हुआ था, इसलिए कुछ काम तो कर नहीं सकती थी, चारपाई पर ही रहना था। सविता की सेवा और घर का काम सब मालती के कोमल कंधों पर आ गया। मालती की उम्र अभी बारह तेरह बरस की ही थी। चौका चूल्हे का काम अभी ठीक से सीख भी नहीं पाई थी, मगर मजबूरी ने सब कुछ समय से पहले सिखा दिया था। माँ की देखभाल भी करनी थी और खाना बनाकर खेत पर भी पहुंचाना। ब्रजेश के साथ दो नौकर भी काम करते थे। पिछहत्तर हज़ार का चूना लगने के बाद अब नौकरों का वेतन निकालना मुश्किल था। ब्रजेश ने सोचा शायद फ़सल अच्छी हो जाएगी तो गिरवी रखा हुआ सोना भी छूट जाएगा और नौकरों का वेतन भी निकल जाएगा, मगर भगवान को तो कुछ और ही मंजूर था। लक्ष्मी देवी और चौधरी सिंह के जाने के बाद ब्रजेश के मुकद्दर में दरिद्रता ही लिखी थी। कितनी मन्नतों से ब्रजेश का जन्म हुआ था, कितनी पूजा अर्चना कांगड़ा तक की पैदल यात्रा की थी। चौधरी साहब का क्षेत्र में नाम था। सब चल अचल संपत्ति ब्रजेश के लिए थी, मगर लक्ष्मी कैसे किनारा करती है, ब्रजेश सब अपनी आँखों से देख लिया था। शायद चौधरी साहब और लक्ष्मी का ही नसीब था कि रईसी भोगने के लिए उनके ही जाते घर में दरिद्रता ने अपना पैर पसारने शुरू कर दिए।
अब चौधरी साहब ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उनका पुत्र दरिद्रता में जीवन यापन करेगा। उनके अरमान तो खुद से भी बड़ा अपने बेटे को बनाना था। हर बाप सोचता है उसका पुत्र उससे आगे निकले, मगर होता वही है जो भगवान की इच्छा है। बेमौसम की बरसात ने ब्रजेश का सारा खेल बिगाड़ दिया। बरसात का पानी नाला नहीं संभाल सका तो खेतों में चढ़ने लगा। पकी हुई फसल जलमग्न हो गई। यह देखकर ब्रजेश के हृदय पर वज्रपात हो गया। गिरवी रखे आभूषण छुटाने की उम्मीदें धूमिल हो गई। तीन महीने से अधिक का समय गुजर गया। सोना गिरवी रखे चार महीने सूद ही पाँच हजार तक बनती है। इस फसल का ही सहारा था और इस फसल पर वह ना छुटा पाया तो अगली फसल तक ब्याज ही पहुंच से दूर हो जाएगी। ऊपर से नौकरों का वेतन भी पिछले छह महीने से लटका पड़ा था। दोनों के लिए बारह हजार तो चाहिए ही। मजदूर हैं, इन्हें टाल भी नहीं सकते। मजदूर में जान ही कितनी होती है। छमाही पर हिसाब तो देना ही पड़ेगा। आखिर इनके भी बाल बच्चे हैं, इन्हें भी घर के चौका चूल्हे, बर्तन भाड़े, वस्त्र आदि की व्यवस्था करनी पड़ती है। पेट के लिए ही खेतों में काम करते हैं। भगवान की क्या इच्छा है ब्रजेश को नहीं मालूम था। खेतों में पानी सूखने के बाद जो फसल तैयार हुई उसे बेचकर मंडी से ब्रजेश को बीस हजार रुपये ही मिल सके। नाले की बाढ़ ने अस्सी प्रतिशत फसल बर्बाद कर दी थी। ब्रजेश तो एक लाख तक की उम्मीद लगाए बैठा था। बीस हजार से क्या होगा? बारह हजार तो दोनों नौकरों के ही बनते हैं, बचे आठ हजार। अगली फसल तक अपने घर का खर्च भी चाहिए। आठ हजार से घर का खर्च कैसे चलेगा? आभूषण छुड़ाना तो बाद की बात है, अगली फसल के लिए खाद बीज भी चाहिए। अब यह सब काम तो बाबूजी ही करते रहते थे, कहाँ से लाते, किसे देते थे। ब्रजेश को भविष्य के आसार अच्छे नहीं लग रहे थे। वह साठ हजार कर्ज तो था ही, अगली फसल तक बढ़ने की और उम्मीद हो गई। आठ हजार में चार महीने कैसे कटेंगे? अनाज, दूध, घी तो घर का है, दाल, चावल, चीनी, बूरा, साबुन, फल, सब्जी बाजार से आने हैं। घर का दूध पीना है तो गाय भैंस के लिए खल बाजार से आएगी। ऊपर से हारी बीमारी का खर्चा अलग। खेती से ही आमदनी, दूसरी कोई कमाई भी नहीं थी। यही एक अच्छी बात है कि जमीन साठ बीघा है, यही एक उम्मीद का सहारा थी। और बीस हजार रुपये में ब्रजेश ने भगवान भरोसे छः छः हजार रुपये दोनों नौकरों को देकर आठ हजार घर में रख लिए। गिरवी रखा सोना छुड़ाने की तमन्ना उसके दिल में ही दबी रह गई। उधर जावेद ने चौधरी साहब को एक निजी अस्पताल में भर्ती कर दिया था। डॉक्टरों ने चेकअप और जांच के बाद चौधरी सिंह की जो चिकित्सा शुरू कर दी।
ग्लूकोज चढ़ने लगा था, इंजेक्शन लगने लगे। ग्लूकोज की एक एक बूंद ने अमृत का काम किया। चौधरी साहब की चेतना वापस आने लगी। शरीर की भड़कन भी कम हो गई। सूखे मुंह में लार भी बनने लगी थी। जावेद हर तरह से व्यवस्था कर रहा था। कभी बाजार से दवाइयाँ लाकर डॉक्टरों को देता, कभी खाने पीने की वस्तुएं चौधरी साहब के लिए लाता। फालतू समय में चौधरी मनफूल सिंह के पैर दबाता था। जावेद की सेवा देखकर मनफूल सिंह की आंखें नम हो गईं। भगवान भी कैसा कारसाज है, जिसके लिए कांगड़ा तक पैदल यात्रा की, इक्यावन सोमवार का व्रत रखा, उसे यह सब करना था। क्या रिश्ता है मेरा जावेद से, जो बेटे का धर्म निभा रहा है। जिस बेटे के लिए सोमवार के व्रत रखे और माता रानी की पैदल यात्रा की, उसी की बहू ने दूध की मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया। लक्ष्मी भी समय से पहले काल के गाल में पहुंच गई। मेरा ही क्या भरोसा था अगर जावेद नहीं लाता। जावेद ही मुझे मौत के मुंह से खींच कर लाया है। अस्पताल के बिस्तर पर पड़े चौधरी साहब के दिमाग में इस तरह के प्रश्न गूंज रहे थे। अगर लक्ष्मी भी होती तो आज ऐसे दिन देखने को नहीं मिलते। कहाँ जाऊंगा, क्या करूंगा, जैसे प्रश्न आप चौधरी साहब को विचलित कर रहे थे। तभी जावेद ने आकर कहा, अब्बू अब आप बिल्कुल स्वस्थ हैं। डॉक्टर ने आपको छुट्टी दे दी है। दो दिन में आप सही हो जाएंगे और दो दिन आप यहीं से चलो अब घर चलते हैं। अब्बू सुनकर जो अब चौधरी साहब का हृदय सिहर उठा। थरथराते होठों से बोले, कहाँ जाऊंगा समझ नहीं आ पा रहा हूँ। जीवन जैसे किसी मझधार में फंस गया है। जावेद कहने लगा, अरे कहाँ जाओगे, अपने घर चलेंगे, वहाँ आप आराम से रहना। तब चौधरी साहब की आंखें भराई और कहने लगे, अब आराम कहाँ है, वो तो लक्ष्मी के साथ ही चला गया। सविता क्या चैन से रह लेने देगी। लक्ष्मी को याद करके चौधरी साहब की आंखों से आंसू टपक पड़े। जावेद बोला, अब्बू आप अपने घर चलोगे, सविता के पास नहीं। वह तो बहुत बुरी औरत है, उसने आपको पाँच हजार रुपये में बेच दिया कटड़ा समझकर। मैं आपको उसके यहाँ नहीं भेजूंगा, नहीं उसके साथ रहने दूंगा। आप मेरे साथ चलोगे अपने घर, मेरे घर को ही अपना घर समझना। मैंने आपको अपना अब्बू समझकर खरीद लिया है, अब्बू ही समझूंगा, आपको कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा। जावेद के शब्दों ने चौधरी मनफूल सिंह को झकझोर के रख दिया। वे अर्धमूर्छित थे जब सविता ने उन्हें बेचा था। जावेद के मुंह से सच्चाई सुनकर उन्हें मालूम हो गई कि अब कर भी क्या सकते हैं। जावेद उन्हें पाँच हजार में खरीद कर लाया था, सविता ने बेच दिया। जावेद अब्बू समझकर सेवा भी कर रहा है, सविता ने कटरा समझकर बेच दिया।
चौधरी साहब का दिमाग ब्रह्मांड में घूम रहा था। वह कोई निर्णय नहीं कर पा रहे थे। जीवन तो काटना ही है और अब बचा ही कितना है। जीवन की सांझ तो हो ही चुकी है, सिर्फ सूर्यास्त होना बाकी है। ढलते सूरज को कौन पूछता है, उगते सूरज को ही सब जल देते हैं। सविता के पास जाने का कोई लाभ नहीं है। जावेद सर पर रखकर उसे ले जा रहा था, अपना अब्बू समझकर। जावेद के साथ चलने में ही भलाई है। दुखी करेगा तो फिर से विचार कर लूंगा। बुढ़ापे में सहारा तो चाहिए। जावेद अब्बू समझकर सेवा करेगा, शायद इसके साथ ही शेष जीवन व्यतीत हो जाए। सविता के पास पहुंचना अब व्यर्थ है, जीवन के साथ छल करने के समान होगा। सविता के पास नहीं जाना। बुढ़ापे में अब कहाँ ठोकर खाऊंगा। चौधरी साहब के दिमाग में सैकड़ों प्रश्न घूम रहे थे। तभी जावेद बोला, अब्बू आप कहाँ खो गए? तब चौधरी साहब बोले, कहीं नहीं बेटा, सोच रहा था परिस्थितियों ने कैसे दोराहे पर लाकर खड़ा कर दिया है। कोई समय था जब दस बीस लोग प्रतिदिन मेरे यहाँ खाना खा जाते थे। आज अपनी ही रोटियों के लिए दर दर भटक रहा हूँ। सब लक्ष्मी की मेहरबानी थी। उसके जाने के बाद घर नरक बनकर रह गया। चौधरी साहब की आंखें नम हो गईं। आप किसी भी चौराहे पर नहीं है, जावेद कहने लगा। अपने घर जा रहे हो अब्बू? अब उस घर से आपका दाना पानी उठ गया है। इतना ही साथ था आपका उनके साथ। दिल छोटा ना करें। उन्होंने ठुकरा दिया, कोई बात नहीं। आपका यह बेटा जावेद है, आपकी सेवा करने को अपना अब्बू समझकर लाया हूँ, अब्बू समझकर ही सेवा करूँगा। चौधरी मनफूल के सामने अब कोई दूसरा रास्ता भी नहीं बचा था। अपने घर जाना उन्होंने उचित नहीं समझा। लक्ष्मी होती तो सेवा करती, सविता तो भूखा ही मार देगी। चौपाल पर इधर उधर के लोग आएंगे, कैसे उनका सामना करूंगा, कैसे अपना मुंह लोगों को दिखाऊंगा। चोरों की तरह मुंह छुपाकर खेतों पर रहने से तो अच्छा है जावेद के यहाँ ही रह लूं। वह मुझे यहाँ पर कोई पहचानने वाला भी नहीं है। नई जिंदगी शुरू कर लूंगा, बुढ़ापा तो काटना ही है। यही सोचकर चौधरी साहब ने जावेद को साथ चलने की अनुमति दे दी। चौधरी साहब की सहमति के बाद जावेद घोड़ा तांगा लेकर चौधरी साहब को लेकर अपने घर पहुंचा। जावेद ने अपनी पत्नी सबाना को सख्त हिदायत दे दी, अब्बू समझकर लाया हूँ, इनकी शान में कोई गुस्ताखी ना हो। सबाना ने सर झुकाकर चौधरी साहब के पैर छू लिए। चौधरी साहब की इच्छा अनुसार भोजन का आदेश जावेद ने सबाना को दे दिया। उस दिन तो जावेद ने पहनने के लिए अपने कुर्ता और लुंगी जो चौधरी साहब को दे दिए। दूसरे दिन सुबह ही दर्जी को बुलाकर चौधरी साहब के लिए नया कुर्ता सिलवा दिए। बाजार से धोतियां भी खरीद ली। टोपी उसी दर्जी से सील दी जिसने कुर्ते सीले थे। एक छड़ी लाकर भी उसने चौधरी साहब को दे दी।
चौधरी साहब शाकाहारी थे, इसलिए वे दाल, सब्जी, दूध, दही ही खाते थे। जावेद के यहाँ वही व्यवस्था उनके लिए होने लगी। जावेद के परिवार में पहले मांस मछली भी चलता था। चौधरी साहब के आने के बाद पूरा परिवार शाकाहारी हो गया। चौधरी साहब की इच्छा सबसे पहले होती थी, सर्वोपरि थी। जो उनकी इच्छा हो वही भोजन बनता था। जावेद फेरी पर जाता, सबाना को अच्छी तरह समझा बुझा कर जाता, देख सबाना, मेरे अब्बू को कोई परेशानी ना हो। सबाना और उसके बच्चे भी चौधरी साहब का ख्याल रखते। जावेद को अब्बू मिल गया, सबाना को ससुर मिल गया और बच्चों को भी दादा मिल गया। चौधरी साहब को वहाँ कोई परेशानी नहीं थी। जावेद के यहाँ रहते रहते अब चौधरी साहब के छः महीने गुजर गए। चौधरी साहब भी जावेद के परिवार का सदस्य बन गए। वहाँ उन्हें पूरा परिवार मिल गया। जावेद को ही अब चौधरी साहब पुत्र समझने लगे। पुत्र वधू के रूप में सवाना खूब सेवा करती थी। बच्चे भी उन्हें अब पोता पोती लगने लगे। लक्ष्मी देवी तो उन्हें छोड़कर पहले ही परलोक सिधार गई थी। बहू सवाना जा जो चौधरी साहब की बहुत सेवा करती थी। बच्चे भी बाबा के पैर दबाते रहते। फेरी से लौटने के बाद जावेद भी अब्बू के पास बैठकर घंटों बातचीत करता, अपने काम धंधे के बारे में बताता। अब्बू आजकल व्यापार में बहुत फायदा हो रहा है, प्रत्येक भैंस और कटड़ा अच्छा मुनाफा छोड़कर जा रहा है। तब चौधरी साहब कहते, बेटा मेहनत है तेरी, मेहनत का फल तो भगवान देता ही है। तब वह कहता, जावेद मेहनत तो अब्बू मैं पहले भी उतनी ही करता था जितनी अब कर रहा हूँ, मगर इतनी बचत नहीं थी। दो जून की रोटी का ही जुगाड़ हो पाता था, जैसे तैसे गुजर बसर हो रही थी। अब जिस जानवर पर हाथ डालता हूँ वही हजार पाँच सौ रुपये दे जाता है। यह तब भी ऐसा ही हुआ है जब से आप आए हो अब्बू, मेरी तो घर में बरकत हो गई है जब से आप आए हो। तब चौधरी साहब बोले, मेरे आने से क्या हो गया बेटा, मैं तो खाली हाथ और बीमार आया था, मेरे आने से तेरा खर्चा बढ़ गया। तब जो जावेद कहने लगा, ऐसी बात मत करना अब्बू, तुम्हारे आने से मेरा खर्चा तो जो बढ़ा है तो कमाई दस गुना बढ़ी है, खर्चा दुगना बढ़ा, कमाई दस गुना बढ़ गई है। यह सब आपका आशीर्वाद है अब्बू। और अब्बू आज तो मुझे एक भैंस में ही दो हजार रुपये बच गए। खुशी से जावेद की आंखें चमक गई। थैला खोलते हुए बोला, लीजिए अब्बू, मैं आपके लिए एक जोड़ी धोती कुर्ता और टोपी खरीद लाया, पहन के देखो कैसे हैं। चौधरी साहब बोला, मैं तो बूढ़ा आदमी हूँ, चाहे जैसे पहन लूँगा बेटा, इन बच्चों की उम्र है खाने पहनने की, इनके लिए क्यों नहीं लाया? तब चौधरी साहब ने बच्चों की ओर इशारा किया तो जावेद बोला, अब्बू मुझे इनका नाप नहीं मालूम था, घर में रुपए रखे हैं, आप इन्हें कल बाजार ले जाना और अपनी पसंद के कपड़े दिलवा देना। तो और फिर वह चौधरी साहब के पैर दबाने लगा। तब चौधरी साहब बोले, अब मेरे पैर छोड़, मैं कहाँ जाता हूँ, तू तो पूरे दिन घूमता है बेटा, थक गया होगा, जा खाना खाकर आराम कर, इन बच्चों को मैं कल बाजार घुमा लाऊंगा। जो चौधरी साहब ने जावेद से अपने पैर छुड़ा लिए।
जावेद बोला, आप पूरे दिन यहाँ क्यों पड़े रहते हो अब्बू? छड़ी उठाकर सड़क की तरफ घूम आया करो, चलते फिरते रहोगे तो स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, लोगों से भी जान पहचान होगी। जावेद के अब्बू हैं ये, जावेद ने हंसते हुए कहा। तब वह कहने लगा, हाँ तुझ पर वजन बढ़ाने को ही मैं तेरा अब्बू हूँ बेटा, जो चौधरी साहब ने लंबी सांस छोड़ते हुए कहा। तो जावेद बोला, अब्बू यह क्या कह दिया आपने, मुझ पर आपका वजन नहीं है, आशीर्वाद है। आप आए तो मेरी भी कमाई भी तो बढ़ गई है, दिन दोनी रात चौगनी कारोबार में वृद्धि हो रही है। आप जो मेरा वजन बढ़ाने नहीं आए, आपका आशीर्वाद बल्कि मेरे लिए फलीभूत हो रहा है। किस जन्म का नाता है रे, चौधरी साहब बोले, तुझसे मेरा इतना मान सम्मान प्यार तो मेरे अपनों ने भी कभी मुझे नहीं दिया था जितना तू दे रहा है। और चौधरी साहब की आंखें छलकने लगी। तब जो जावेद ने चौधरी साहब के पैर पकड़ लिए और बोला, तो आप क्या मुझे अब तक पराया समझ रहे थे अब्बू, हैं? जिन्होंने आपका सौदा कर दिया, मैं तो आपको अब्बू समझ कर लाया था। तब चौधरी साहब बोले, ठीक है, आज से मैं तेरा अब्बू ही हूँ और इन बच्चों को भी सोने दे और तू भी आराम कर, थक गया होगा, पूरे दिन घूमता है। जावेद बोला, अब्बू मेरी तो उम्र है मेहनत करने की, मेरे पास कोई ज़मीन तो है नहीं जो उस पर खेती कर लूँ, मुझे तो घूमना ही है, जितना घूम घूम कर मवेशी खरीद लूँगा उतनी ही कमाई कर लूँगा। अच्छा अब्बू अब आप आराम करो, मैं भी चलता हूँ। इतना कहकर जावेद बच्चों को लेकर चला गया। जावेद तो चला गया, मगर अब चौधरी साहब सोच में पड़ गए। जावेद अपने अब्बू की तरह ही उन्हें सम्मान देता था। बच्चे भी बाबा बाबा करते नहीं थकते थे। सबाना सबाना कितना ख्याल रखती है, हर समय हर सुविधा, खाना, धुले कपड़े, यह सब सबाना ही तो करती है। सविता तो सिर्फ माल की भूखी थी, उसने तो कभी मेरे कपड़े भी नहीं धोए। चौधरी साहब सोचने लगे, लक्ष्मी ही मेरे कपड़े धोती थी, लक्ष्मी के बाद मैंने स्वयं धोए। सविता ने चौपाल पर लोगों का आना बंद कर दिया था, इसलिए मुझे मुर्दा समझ कर भी उसने बेच दिया। जावेद ना होता तो मेरा क्या होता, मर गया होता अब तक तो मैं चिता की राख पर भी घास उगाई होती। जिन्हें मैंने सब कुछ दिया, साठ बीघा जमीन हवेली बना कर दी, उन्होंने ही मुझे बेच दिया। जरा भी नहीं सोचा कि इस बीमार बुढ़े के साथ हम क्या कर रहे हैं। एक यह जावेद है जो गैर को भी अपना बाप समझ रहा है, हृदय में करुणा और मन में सद्भावना है, जीवन और जीव से मधुर और तन से परोपकारी है। यही तो मानव जीवन का सार है। धन दौलत ही सब कुछ नहीं होती, बुजुर्गों का आशीर्वाद ना जाने कितनी धन दौलत पैदा कर देता है। असहाय की हाय लोहे को भी भस्म कर देती है। सविता ने मेरी मजबूरी का फायदा ही उठाया, दंड तो उसे भुगतना ही पड़ेगा। पहले उसने लक्ष्मी को रास्ते से हटा दिया, अब मुझे भी ऐसा ही शायद ही किसी बुजुर्ग के साथ हुआ होगा जिसकी नस्लों में ही उसे कट्टी के लिए बेच दिया हो। चारपाई पर पड़े पड़े चौधरी साहब की पलकों के कोरों से आंसू टपकने लगे।
सोचने लगे, मेरा बेटा ब्रजेश या जावेद? ब्रजेश के पास रहता तो सविता अब तक मार देती। जावेद ने ऐसे समय में सहारा दिया जब मौत सामने खड़ी थी। मुझे अपने ऊपर भार भी नहीं समझता। कह रहा था, आपका आशीर्वाद फलीभूत हो रहा है, आप आए तो तब से मेरा काम धंधा बढ़ गया है। धन में से जो झोलियाँ उन्हीं की भरती हैं जो दूसरे के लिए अपनी झोली में फूल रखते हैं। कांटे चुभाने वाले के लिए तो अपने ही कम नहीं पड़ते। संतान वही है जो सेवा करे। जावेद अपने बाप की तरह सेवा कर रहा है, गरीब है, मगर उसका हृदय बहुत बड़ा है। अपने और अपने बच्चों के भोजन में से ही उसे भी भोजन देता है। सविता तो दूध में पड़ी मक्खी की तरह मुझे निकाल कर उसने फेंक दिया। सवाना भी बहू का फर्ज निभा रही है मेरे लिए। यह सब कुछ कर रहे हैं जो एक संतान अपने बाप के लिए करती है, तो क्या मेरा कोई फर्ज नहीं बनता? जावेद जब पिता समझकर मेरी देखभाल कर रहा है तो क्या पुत्र के लिए मेरा कोई उत्तरदायित्व नहीं है? तो क्या मैं जिंदगी भर जावेद पर बोझ ही बना रहूंगा? जावेद के कंधों पर तो मैं, वह सोचते सोचते सोचने लगे, मैं कुछ सहयोग नहीं कर पाऊंगा क्या जावेद की? गांव गांव जाकर बेचारा भैंस कटड़ा खरीदता है, मैं कहाँ खरीद पाऊंगा जावेद के लिए? बुढ़ापे का शरीर है, मैं उसकी कोई मदद भी नहीं कर सकता हूँ। खेतों में मजदूरी भी नहीं होगी, मैं जावेद के लिए क्या कर सकता हूँ? अब चौधरी साहब इन्हीं विचारों में पड़े हुए चारपाई पर लेटे थे। सोच रहे थे कि मैं ऐसा क्या करूं जिससे जावेद की गरीबी दूर हो जाए। उस पर वह मेरे बेटे की तरह मेरी सेवा कर रहा है, मुझे भी उसके लिए कुछ करना चाहिए। अब चौधरी साहब की नींद आंखों से कोसों दूर थी। जावेद कितना मेहनत करता है, पूरे दिन इस गांव से उस गांव जाकर भैंस कटरा खरीदना और कट्टी में बेचना, यही उसका धंधा है। बच्चों को पालने के लिए धंधा भी स्थायी नहीं है। कभी भैंस कटरा मिल जाता है तो कुछ बच जाता है, नहीं मिला तो खाली हाथ। उसके पास तो बेचारे के पास जमीन भी नहीं है। जमीन, जमीन, हाँ जमीन मेरे पास तो है। मेरे पास साठ बीघा जमीन है अपनी औलाद को देने के लिए। जब जावेद ने मुझे बाप मान लिया है तो मैं क्या उसे अपनी औलाद नहीं मान सकता? अब चौधरी साहब के दिमाग में धर्म युद्ध चल रहा था। ब्रजेश अपना खून था जिसके लिए उन्होंने इक्यावन सोमवार व्रत रखा था। कांगड़ा तक की पैदल यात्रा में सब पैर घिस गए थे। लक्ष्मी का तो पूरा जीवन ही व्रत पूजा पाठ में निकल गया। तब कहीं ऐसे पुत्र का मुंह देखा जिसके कारण लक्ष्मी असमय ही काल के गाल में चली गई। सामाजिक मान मर्यादा शोहरत इज्जत सब तार तार हो गई और मुझे भी मरने के लिए कटरा समझकर बेच दिया। क्या यही सपने देखे थे? पुत्र होगा तो बुढ़ापे में सहारा देगा, अंधेरे में दीपक बनकर राह दिखाएगा। सब सपने आंखों में आंसुओं में बह गए।
लक्ष्मी ने तो कुड़ कुड़ कर अपनी जान ही दे दी। ऐसे पुत्र से तो जो बांझ ही रहती तो अच्छा था, ना पुत्र होता ना सविता आती बुढ़ापे में खुआरी करने को। एक तरफ जावेद है जिससे खून का कोई रिश्ता नहीं है, बाप समझता है अपना, बाप की तरह सम्मान भी देता है, सेवा भी करता है, निस्वार्थ सेवा जिसे कोई लोभ लालच नहीं है। पाँच हजार में खरीद लाया, नई जिंदगी दी। पाँच हजार की भैंस खरीदता तो सात हजार में बिक जाती, मगर उसने भैंस नहीं बाप खरीद लिया सेवा करने को। ऐसे समय में जब मुझे पुत्र की जरूरत थी, भगवान ने मुझे पुत्र दे दिया, जो बुढ़ापे में जो मेरा सहारा बनकर मेरी लाठी बन गया है और बुढ़ापे की लाठी बनकर मुझे सहयोग दे रहा है, सेवा कर रहा है। क्या आवश्यकता थी उस चिराग की जिसने घर को ही जला दिया। ऐसे चिराग से तो अंधेरा ही अच्छे था। जावेद ही अब मेरा पुत्र है, ब्रजेश से अब मेरा कोई संबंध नहीं रहा। मन में पूरी तरह निर्णय करने के बाद चौधरी साहब के दिमाग में यह द्वंद्व समाप्त हुआ। अब वे ब्रजेश और उसके पूरे परिवार को पूरी तरह भूलने में ही अपनी भलाई समझने लगे। ब्रजेश के परिवार को याद करते रहेंगे तो जीवन में दुख ही दुख मिलेगा। अपने नए परिवार में ही प्रेम और विश्वास बढ़ाने से ही दुखों से मुक्ति मिलेगी। फैसला तो बहुत कठिन था, पर चौधरी साहब ने अपने कलेजे पर पत्थर रख लिया और चारपाई पर पड़े पड़े न जाने कब नींद ने उन्हें अपने आगोश में समेट लिया। अब चौधरी साहब सपना देखते हैं, अपने चौबारे पर बैठे हैं, पंचायत में हुक्का गुड़गुड़ा रहे हैं। चारपाई पर अन्य लोगों की भीड़ थी। तभी मालती घूमती हुई आ गई और चौधरी साहब के सर पर हाथ घुमाते हुए के देखने लगी। पोती को अपने पास चौधरी साहब ने बिठा लिया और प्यार से उसकी उंगलियां टटोलने लगे। हवेली में से सविता यह सब देख रही थी। उसने हवेली के दरवाजे में खड़े होकर मालती को आवाज़ दी, मालती, ओ मालती, इधर आ। कहाँ जाकर बैठ गई है? ना जाने कैसी कैसी बीमारी ले आएगी। तू अब बच्ची नहीं है, चौदह साल की हो गई है। तुझसे कितनी बार मना किया है इनसे दूर रहा कर, हुक्का पीते हैं, तुझे भी कुछ हो गया तो तेरा इलाज भी नहीं कराऊंगी, मर जाएगी। चल जल्दी से इधर आ। अपनी माँ सविता की आवाज़ सुनते ही मालती ऐसे कांप गई जैसे हिरनी के सामने शेरनी आ गई हो। तुरंत ही दादाजी की गोद से कूदकर भागने लगी। चौधरी साहब उसे पकड़ने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। हाथ बढ़ाते बढ़ाते वे चारपाई पर बैठ गए। उनकी नींद भंग हो चुकी थी, सपना टूट चुका था। चौधरी साहब जो हतप्रभ से चारपाई पर बैठे रह गए। सपने में आई मालती तो चली गई, मगर चौधरी साहब की आंखों में दो आंसू दे गई। सविता के तेवर सपने में भी वही थे जो पहले थे। लक्ष्मी के जाने के बाद चौधरी साहब को फूटी आंख नहीं देख सकती थी सविता। कहती थी, घर लुटा दिया इस बुढ़े ने। सविता तो यही समझती थी, मगर मालूम नहीं भगवान किसके भाग्य से हमें देता था। खाने वालों का आदर सत्कार हो जाता था, फिर भी भंडारे में कमी नहीं आती थी। लक्ष्मी के बाद घर का माहौल ही बदल गया।
अब वह घर मेरा घर कहाँ है? अब चौधरी साहब फिर से चारपाई पर लेटकर सोचने लगे, अब मेरा उस घर से कोई वास्ता नहीं है तो मैं उनकी याद क्यों करूँ, क्यों नहीं याद करके अपना दिल दुखी करूँ? मेरा घर तो अब यहाँ है। इन्होंने तो मुझे दूध की मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया था, जहाँ मैं अपना भविष्य ढूंढ रहा था। मनुष्य जिंदगी भर यही ढूंढता है कि उसे ढूंढना क्या है, भगवान ने जो दिया है उसका क्या करना है, वह यही नहीं समझ पाता। वही हाल मेरे साथ हुआ है। पुत्र को ढूंढने में मेरी जिंदगी निकल गई। इक्यावन सोमवार व्रत भी रखा, कांगड़ा तक पैदल यात्रा भी की, मगर जो मिला क्या वह पुत्र था? नहीं नहीं, पुत्र तो मुझे अब मिला है। उन्होंने जब निकाल कर फेंक दिया तब मुझे मेरा पुत्र मिला है। अभी मध्य रात्रि का समय था। चौधरी साहब फिर से चारपाई पर लेट गए और निद्रा देवी ने झपकी देना शुरू कर दिया। सुबह सबाना की आवाज़ सुनकर चौधरी साहब की नींद खुली। सबाना बोली, अब्बू गर्म पानी। तो वह वहीं कहने लगे, मेज पर रख दे। और चौधरी साहब जमाही लेते हुए कहने लगे, रख दे बेटा, मेज पर रख दे। सबाना बोली, अब्बू चाय भी है। तब वह बोले, वहीं पानी के पास रख दे बेटी। चौधरी साहब ने दो गिलास गुनगुना पानी पिया और चारपाई पर बैठकर चाय की चुस्की लेने लगे। चाय पीने के बाद उन्होंने अपना कुर्ता धोती ठीक किए, सर पर टोपी लगाई और छड़ी उठाकर घूमने के लिए जंगल की ओर चल दिए। नित्य कर्म से फारिग होकर दो घंटे टहलकर स्नान ध्यान करके वापस आ गए तो सबाना ने दूध का गिलास थमा दिया, अब्बू दूध। तब चौधरी साहब बोले, मेरे क्या पंख निकलेंगे बेटी, इन बच्चों को खिलाया कर, इन्हें दूध की आवश्यकता है। तब वह बोली सबाना, आप क्या इनके हिस्से का पीते हो अब्बू? यह भी पीते हैं, आप भी पियो, खाते पीते रहोगे तो शरीर सही रहेगा। चौधरी साहब ने चारपाई पर बैठते हुए दूध का गिलास सबाना से ले लिया और सोचने लगे, काश सविता का व्यवहार भी ऐसा ही होता। चौधरी साहब सोच ही रहे थे तभी जावेद भी आता हुआ बोला, अब्बू कोई परेशानी तो नहीं है? तब चौधरी साहब बोले, बेटा तेरे रहते मुझे क्या परेशानी होगी? तब वह जावेद बोला, नहीं अब्बू, मैं तो दिन में निकल जाता हूँ, मुझसे पीछे सबाना कहीं नाक मुंह सिकोड़ती हो, कुछ कहती हो। तब चौधरी साहब बोले, नहीं रे, बहू तो बहुत अच्छी है, देवी है देवी, बहुत ख्याल रखती है मेरा। तेरे कर्म अच्छे होंगे बेटा, तभी तुझे सभी सबाना जैसी सुशील सुंदर बहू मिली है। तब वह कहती है, तुम्हारे अब्बू हैं सबाना, तो मैं क्यों नाक मुंह सिकोड़ूंगी, मुझे क्या कमा कर लाना है, तुम कमा कर लाते हो तो मैं सेवा कर देती हूँ, ना होगा तो मैं कहाँ से लाऊंगी, मेरा काम तो सिर्फ हाथ पैरों की सेवा करना है, नाक सिकोड़ना नहीं। तब वह कहने लगा, जावेद ठीक है ठीक है महारानी, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था, तू तो बुरा मान गई, मैं फेरी पर जा रहा हूँ, अब्बू का ख्याल रखना। सबाना बोली, जी ठीक है। तो वह बोली, तुम जाओ निश्चिंत होकर फेरी पर, और तब चौधरी साहब भी बोले, हाँ बेटा, तू मेरी चिंता मत कर, बहू मेरा बहुत ख्याल रखती है, जैसे अपनी बेटी हो। चौधरी साहब ने कहा तो जावेद बोला, ठीक है अब्बू, मैं चलता हूँ। जावेद ने मवेशी खरीदने के लिए रुपए जेब में डाले और खाने का थैला कंधे पर लटकाकर फेरी के लिए निकल गया। शाम को जब जावेद वापस लौटा तो उसके चेहरे पर खुशी कुछ अधिक ही थी। चौधरी साहब के पास आकर जावेद बोला, अब्बू, आज तो कमाई पाँच हजार से अधिक हो गई है, एक ही भैंस अच्छा मुनाफा दे गई। तब चौधरी साहब बोला, इतना किस खुश क्यों हो रहा है, किसी दिन कम तो किसी दिन ज़्यादा होती है। तब वह बोला, जावेद अब्बू, अब कम हो या अधिक, धंधा तो यही है मेरे पास, कोई ज़मीन तो है नहीं, मुझे तो गांव-गांव घूमना पड़ेगा। जावेद की बात सुनकर चौधरी साहब कुछ सोचने लगे और बोले, जावेद मेरा ही बेटा है। सोचने लगे, इसके पास ज़मीन नहीं है, मेरे पास तो साठ बीघा ज़मीन है, इसे मैं अपनी ज़मीन सोचते सोचते तभी जो सोचने में लगे थे तो जावेद बोला, कहाँ खो गए अब्बू, क्या सोचने लगे हो? जावेद पूछने लगा तो रतन चौधरी जी कहने लगे, बेटा जावेद, तू कुछ रुपए इकट्ठा कर ले। तब जावेद बोला, अब्बू रुपयों की आपको क्या आवश्यकता है, घर में चालीस पचास हजार तो रखे होंगे, ज़रूरत हो तभी ले लेना। तब चौधरी साहब बोले, चालीस चालीस पचास हजार नहीं, कुछ और इकट्ठे कर। तब जावेद बोला, आवश्यकता होगी तो और भी हो जाएंगे अब्बू, वैसे आपको कितने रुपए की ज़रूरत है? तब चौधरी साहब बोले, हो सके तो लाख दो लाख या अधिक की ज़रूरत पड़े, तहसील जाकर ही मालूम होगा कितने रुपए चाहिए, कल मैं तहसील घूम आऊँगा, तब तुम निश्चित होकर तुझे बताऊंगा कितने रुपयों की आवश्यकता पड़ेगी। और चौधरी साहब ने कहा तो वह बोला थोड़ा आश्चर्य में, जावेद अब्बू तहसील, तहसील में रुपयों की क्या ज़रूरत है? तब चौधरी साहब बोले, बेटा मेरे पास साठ बीघा ज़मीन है, तेरे पास एक कूड़ भी ज़मीन नहीं है, तो मुझे अपना अब्बू मानता ही है। तो जावेद बोला, हाँ अब्बू, अब्बू समझकर ही तो लाया हूँ आपको, आपकी सेवा करने में कोई कमी हो गई क्या? जावेद घबराते हुए बोला। तो चौधरी साहब बोले, नहीं बेटा, तेरे रहते सेवा में कमी रह सकती है क्या? तू तो सचमुच में राम है राम, तू मुझे पहले क्यों नहीं मिला, यही सोचता रहता हूँ। चौधरी साहब ने कहा, जब तू मुझे अपना अब्बू समझता है तो तू मेरा बेटा ही तो हुआ ना। तब वह बोला, हाँ। जावेद कहने लगा, मैं तुम्हें अपना अब्बू ही समझता हूँ। तो चौधरी साहब बोले, जब तू मेरा बेटा है और मैं तेरा अब्बू हूँ तो तेरे पास एक कूड़ भी ज़मीन नहीं है, तेरे अब्बू के पास साठ बीघा ज़मीन है, यह कैसे हो सकता है? बाप के पास साठ बीघा ज़मीन, बेटे के पास कुछ नहीं, बेटा ही तो बाप की संपत्ति का उत्तराधिकारी होता है। अब तू ही तो मेरा बेटा है, तू ही मेरी चल अचल संपत्ति का मालिक है। मैं तेरे नाम अपनी सब संपत्ति का बैनामा करूंगा, साथ ही ज़मीन और हवेली का तुझे मालिक बनाऊंगा। उसी के लिए मैं रुपयों की बात कर रहा था। कल तहसील जाकर मालूम कर लूँगा खर्चा कितना होगा, उतनी तू व्यवस्था कर लेना।
चौधरी साहब ने अपनी बात जो प्रकट कर दी। चौधरी साहब के शब्द जावेद के अंतर्मन को चीरते हुए चले गए। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था, दूसरे की धन संपदा पर उसकी नियति भी नहीं थी। वह तो सिर्फ चौधरी साहब की हालत और सविता का व्यवहार देखकर सेवा के लिए उन्हें खरीद कर लाया था। आज चौधरी साहब उसे साठ बीघा जमीन देने की बात कर रहे हैं। कुछ संभल कर जावेद बोला, अब्बू, आपकी संपत्ति पर मेरी नीयत नहीं है, आपके गांव में है। मैं फेरी के लिए जाता अवश्य था, आपको चौपाल पर बैठे भी देखता था। मुझे नहीं मालूम था कि आपके पास कितनी संपत्ति है। आपकी हालत और आपकी बहू का व्यवहार देखकर मैं अचंभित रह गया। वह तो आपको इंसान नहीं कटरा समझ रही थी। कैसी औरत है, अपने बड़े बूढ़ों का सम्मान नहीं कर सकती। मेरे भी अब्बू नहीं थे, सोचा अब्बू समझकर ही आपकी सेवा कर लूंगा, इसलिए आपको खरीद लाया। जमीन जायदाद के लिए नहीं अब्बू, आप जमीन जायदाद वहीं रहने दें, मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है। मैं तो अपने हाथ पैर और अपनी मेहनत पर विश्वास रखता हूँ। तब चौधरी साहब बोले, तो तू मुझे यहाँ रखना नहीं चाह रहा बेटा, तू मेरा बेटा नहीं है। तब जो वह कहने लगा, आप कैसी बातें कर रहे हो अब्बू, मैं तो आपके यहाँ से कहीं आपको जाने भी नहीं दूंगा। आपकी सेवा में कोई कमी रह गई है क्या जो आपने यह बात कह दी? जावेद अब थोड़ा परेशान हो गया। तो वह कहने लगे, चौधरी साहब, ऐसी सेवा तो मेरी लक्ष्मी ने ही की थी जैसी बेटा यहाँ हो रही है। सेवा में तो मेरी कोई कमी नहीं है। इस पर जमीन का मैं क्या करूँगा? अगर तू नहीं लेगा तो उस जमीन को कौन लेगा? तब जावेद बोला, जमीन के लिए आपका परिवार है अब्बू, बहू है, बेटा है, नाती पोते हैं। तब चौधरी साहब बोले, तो तू मुझे सिर्फ दिखावे के लिए अब्बू बोलता है, मेरा परिवार अभी तक तू उसी परिवार को समझता है। तब जावेद बोला, नहीं अब्बू, यहाँ आप आराम से रहो, आपकी पूरी सेवा होगी, जमीन जायदाद की बात मत करो अब्बू, मुझे नहीं चाहिए किसी की धन दौलत, ना जाने कहाँ जाकर देनी पड़े। जावेद ने अपने कान पकड़ लिए। तब चौधरी साहब बोले, किसी की धन दौलत, तू मुझे अब गैर समझ रहा है? जावेद बोला, अब्बू मैं आपको गैर नहीं समझ रहा हूँ। जावेद कुछ आगे बोलता उससे पहले ही चौधरी साहब बोले, बाप की संपत्ति बेटे के लिए होती है, अगर तू मुझे गैर नहीं समझ रहा तो वह जमीन और हवेली तुझे लेनी पड़ेगी। मैं ऐसी संतान के लिए कुछ नहीं छोड़ूंगा जिसने मेरा तिरस्कार करके मुझे बेच दिया। जमीन तो मेरी है, उसकी नहीं, इसलिए तुझे लेनी पड़ेगी। जावेद बोला, अब्बू मैंने अगर आपकी जमीन ले ली तो जमाना मुझ पर थूकेगा। बुढ़े को बहला फुसलाकर डरा धमकाकर जमीन अपने नाम लिखवा ली, इस बात का मुझे डर है। आपके बेटा बहू बीजो मेरी आत्मा मरोड़ेंगे, उनकी बद्दुआ भी मुझे लगेगी। तब चौधरी साहब बोले, अगर तू नहीं लेगा तो मैं किसी और के नाम लिख दूंगा, मगर सविता के लिए एक कूड़ जमीन भी नहीं छोड़ूंगा, इसलिए उस जमीन को तू ही अपने नाम लिखवा ले बेटा।
तब जावेद बोला, अब्बू, औलाद औलाद ही होती है, खून का रिश्ता है आपका उनसे। आज आप गुस्से में हैं, यह सब कर रहे हैं, मगर खून के रिश्ते कभी ख़त्म नहीं होते। आपकी आत्मा कभी ना कभी उनके लिए उमड़ने लगेगी। तब चौधरी साहब बोले, मर गए वह मेरे लिए, मैं उनकी शकल भी देखना नहीं चाहता। मेरे दामन में उन्होंने इतने दाग लगा दिए जिन्हें गिनते गिनते एक जीवन भी कम पड़ जाएगा। मैं उसके लिए ज़मीन जायदाद छोड़ जाऊं? संभव नहीं। तुझे नहीं चाहिए तो कल मैं यहाँ से चला जाऊंगा। जो मेरी ज़मीन जायदाद को लेगा उसी के साथ रहूंगा, मगर सविता के लिए नहीं छोड़ूंगा। आज की तारीख में तीन करोड़ की संपत्ति तो है ही, तू नहीं लेगा तो मैं किसी और को दे जाऊंगा। बुजुर्गों का आशीर्वाद क्या होता है तब सविता को मालूम पड़ेगा। बुजुर्गों का सम्मान कैसे रखना चाहिए। अब तक ना जाने कितने बुजुर्ग इसी तरह परिवार में रहकर अपना जीवन खपा गए, मगर मैं उनमें से नहीं हूँ बेटा। एक नज़ीर छोड़ जाऊंगा ताकि भविष्य में सभी अपने बुजुर्गों का सम्मान करें। बुजुर्गों का अपमान करने से पहले सौ बार सोचें कि कहीं चौधरी साहब की तरह हमें भी संपत्ति से बेदखल ना कर दें। अब मैं उसे संपत्ति पर गुलछर्रे नहीं उड़ाने दूंगा बेटा। चौधरी साहब की जिद के आगे अब जावेद को झुकना पड़ा। जावेद समझ चुका था, अगर मैंने जो इनकी बात नहीं मानी तो ये अब यहाँ नहीं रुकेंगे। एक साल से रह रहे हैं, प्यार तो बढ़ ही गया, बच्चे भी बाबा समझने लगे हैं। इनके जाने से बच्चों का दिल भी टूट जाएगा। बुढ़ापे में कहाँ मारे मारे फिरेंगे, जहाँ भी जाएंगे जमीन तो वहाँ निश्चित दे ही देंगे। अपने बच्चों से इनका भी जो नाक तक भर गया है, यहीं रहने दें इन्हें, इनकी बात मानना जरूरी है। स्वाभिमानी है, स्वाभिमान से समझौता नहीं करेंगे, चाहे जान चली जाए। यही सोचकर जावेद ने तहसील जाने की स्वीकृति दे दी। दो दिन बाद ही चौधरी साहब ने शुभ मुहूर्त देखकर जावेद के साथ तहसील पहुंच गए। लेखपाल से जमीन की फर्द निकलवाई। वकील ने बैनामा के कागज तैयार कर दिए। चौधरी साहब ने अपनी चल अचल संपत्ति का हवेली सहित बैनामा जावेद के नाम लिख दिया। बैनामा दर्ज होने के बाद दोनों वापस आ गए। दो महीने बाद ही चौधरी सिंह ने दाखिला खारिज भी करा दिया। अब जावेद जो चौधरी साहब की पूरी संपत्ति का मालिक बन चुका था। चौधरी साहब की साठ बीघा जमीन हवेली सहित सरकारी दस्तावेजों में जावेद के नाम हो गई। जमीन और हवेली पर मालिकाना हक मिलने के बाद भी जावेद ने अपना हक नहीं जताया। चौधरी साहब की कुल संपत्ति पर अभी भी ब्रजेश का कब्जा था। जावेद कभी अपना हक जताने भी नहीं पहुंचा। जावेद ने चौधरी साहब की सेवा में कोई कसर नहीं छोड़ी। कहीं चौधरी साहब यह ना समझने लग जाएं कि जावेद को जायदाद मिलने के बाद जावेद की निगाह बदल गई। जावेद और भी ज़्यादा चौधरी साहब की सेवा करने लगा। जावेद के साथ रहते रहते चौधरी साहब को दो वर्ष हो गए। गांव के लोग भी उन्हें पहचानने लगे थे। पंचायत करने का तो उन्हें काफ़ी अनुभव था।
गांव के बाद विवादों में लोग उन्हें पूछने लगे। चौधरी साहब की चौपाल धीरे धीरे जावेद के यहाँ भी सजने लगी। चौधरी साहब का व्यक्तित्व भीड़ में अलग ही दमकता था। धोती कुर्ता, सिर पर टोपी, हाथ में छड़ी पकड़कर जो वह जिस तरह जिधर भी निकल जाते, लोगों की नज़रें उनके व्यक्तित्व के सामने झुक जाती थी, जैसे कोई रईस व्यक्ति घूम रहा हो। जबकि वह अपनी पूरी संपत्ति जावेद के नाम लिख चुके थे। जावेद ने भी अभी तक कब्जा नहीं लिया था। तैतीस के वी विद्युत लाइन पर वृक्षों की टहनियों की कटाई का काम चल रहा था। कुछ टहनियों की छटाई के बाद जो उसने साइकिल उठाई और लाइन के सहारे सहारे लाइन देखता हुआ सड़क के किनारे आगे बढ़ने लगा। कहीं किसी वृक्ष की टहनी तो लाइन पर नहीं आ गई। मैं और तन्मयता से साइकिल आगे बढ़ाते लाइन को देखता जा रहा था। तभी उसकी निगाह आगे जाते हुए एक व्यक्ति पर पड़ी, जिसका नाम जो बिजली विभाग में था, क्योंकि वह बिजली का मुआयना कर रहा था। शायद कोई आदमी जा रहा है, उसने देखा। सड़क पर आदमियों का चलना कोई नई बात नहीं थी, सैकड़ों चलते हैं, लेकिन वह व्यक्ति उस अधिकारी को, बिजली अधिकारी को 500 मीटर आगे था। वह भी धीरे धीरे साइकिल से आगे बढ़ता गया। दूरी कुछ कम हो गई क्योंकि वह व्यक्ति पैदल था और कुछ नज़दीक जाकर उसकी निगाहें आश्चर्य में फैल गई। चौधरी साहब, यह कहाँ से आए? उनका तो गांव यहाँ से 10-15 किलोमीटर दूर है, कोई और होगा सड़क पर, वह व्यक्ति सोचने लगा। सैकड़ों लोग चलते हैं, दूर से भ्रम हो जाता है। कुछ समय बाद दूरी और कम हो गई तो उस व्यक्ति का संदेह विश्वास में बदलने लगा, मगर हृदय में अभी भी भ्रम था कि चौधरी मनफूल सिंह, नहीं नहीं, कोई और होगा। कुछ समय बाद बिल्कुल वह व्यक्ति नजदीक आ गया। पीछे से देखने पर चौधरी मनफूल ही लग रहे थे। कुर्ता धोती पहने, सर पर टोपी, हाथ में छड़ी भी लगी हुई थी। वह सोचने लगा, मेरा विश्वास जो ठीक है, मेरा जो शक था वह विश्वास में बदल गया। उसे विश्वास हो गया कि यह जो चौधरी फूल सिंह ही है, कोई और नहीं, यही घूम रहे हैं अपने गांव से पंद्रह किलोमीटर दूर। शायद यहाँ किसी के पास रिश्तेदारी में आए होंगे। शाम का समय है, सड़क पर घूमने निकल आए होंगे। चार साल पहले ही उस लाइनमैन की तैनाती इसी क्षेत्र में थी। न जाने कितने दिन इनके यहाँ खाना खाया था उसने, और इनकी चौपाल पर तो दूध मट्ठा पीना तो आए दिन की बात थी। गांव में किसी के यहाँ भी विद्युत लाइन सही करने जाते तो काम होने के बाद चौधरी साहब के चौबारे पर पहुंच गए। कुछ समय आराम किया, भूख हो तो खाना खा लो, नहीं तो दूध मट्ठा तो मिलना ही है। चार साल वह लाइनमैन उधर ही रहा था, उधर से जाना फिर हुआ नहीं तो चौधरी साहब आज यहीं मिल गए। अपने मन में सोचते सोचते चौधरी साहब के बराबर में पहुंच गया। वह अपनी धुन में मस्त था। छड़ी घुमाते हुए चले जा रहे थे चौधरी साहब और उसकी निगाहें उनके चेहरे पर टिक गईं। तब वह बोला, अरे चौधरी साहब आप?
तब चौधरी मनफूल सिंह उसे देखकर कहने लगे, अरे रामदयाल ही हो ना तुम बिजली वाले? काफ़ी देर में चेहरा पहचाना उन्होंने। तब वह बिजली वाला बोला हाँ हाँ चौधरी साहब, आपने पहचान लिया। चार साल हो गए आपके दर्शन किए बिना। पहले तो आपके इलाके में तैनाती थी, अक्सर आपके दर्शन होते रहते थे। खूब मन लगता था आपके चौबारे पर। छाछ दूध भी खूब पिया था आपके यहाँ। चार साल ऐसे गुजर गए जैसे कल की ही बात हो। यहाँ कैसे चौधरी साहब किसी रिश्तेदारी में आए होंगे? रामदयाल कहने लगा। तो चौधरी साहब पूछने लगे, रामदयाल बहुत दिनों बाद दिखाई पड़े हो, कैसे हो भाई, सब कुशल मंगल तो है? रामदयाल बोला, आपकी कृपा से चौधरी साहब सब कुशल मंगल है। आपके गांव में तो सब ठीक हैं, अब तो मालती बिटिया बड़ी हो गई होगी। अब रामदयाल उम्र के साथ साथ सब बड़े हो जाते हैं। चौधरी साहब बोले, मालती भी बड़ी हो गई होगी। इस जंगल में तुम खूब मिले, चलो चौराहे की तरफ चलते हैं रामदयाल, चाय पियेंगे, वहाँ चाय की एक दुकान है। तब रामदयाल बोला, चलो आपके साथ बैठने का समय तो मिलेगा, वैसे तो दिन छिप रहा है, मुझे भी घर तक पहुँचना है, पर आप कई साल बाद मिले हो चौधरी साहब, तो आपके साथ तो अवश्य बैठूंगा। आओ साइकिल से चलते हैं, आप पीछे जो साइकिल के कैरियर पर बैठ जाओ। तब चौराहा है ही कितनी दूर, चौधरी साहब बोले, वह सामने ही तो है, शाम का समय टहलते टहलते चलते हैं। अब चौधरी साहब की बात सुनकर बिजली मैन भी उनके साथ साइकिल हाथ में पकड़कर पैदल पैदल चल दिया। कुछ समय में ही दोनों चौराहे पर चाय की दुकान पर पहुंच गए। चाय की दुकान पर बैठ गए। दो चाय बनाना चौधरी साहब ने हाथ से इशारा करते हुए कहा। तो चाय वाला बोला, जी अभी बना देता हूँ। तभी रामदयाल ने पूछा, चौधरी साहब पहले तो आप चाय नहीं पीते थे, आपने कब से चाय पीना शुरू कर दिया? अब चौधरी साहब बोले, अरे रामदयाल, हमारे कौन से पंख निकलने हैं, बुढ़ापा ही तो काटना है, इस उम्र में ज़्यादा दूध भी तो नहीं पी सकते ना, तो चाय ही सही है। अब रामदयाल चाय पीते पीते जो दिन छिप गया कहने लगा। तो रामदयाल ने अपनी साइकिल उठा ली और चौधरी साहब भी टहलते टहलते अपने घर वापस आ गए और रामदयाल भी अपने रास्ते चला गया। जावेद के यहाँ चौधरी मनफूल की अच्छी खातिरदारी हो रही थी। उनके मान सम्मान में कोई कोर कसर जावेद ने नहीं छोड़ी थी। घर के मुखिया का सम्मान उन्हें वहाँ प्राप्त था। चौधरी साहब भी जावेद के परिवार में ऐसे घुल मिल गए जैसे यही उनके खुद का परिवार है। समाज में भी उन्हें वही इज्जत हासिल थी जो कभी उनके खुद के गांव में थी। जावेद का कारोबार फलता फूलता गया, धन की कोई कमी नहीं थी, इसलिए चौधरी साहब से मिलने वालों के लिए चाय पानी में कभी कमी नहीं आती। चौधरी साहब के कई बार कहने पर भी जावेद ने चौधरी साहब की ज़मीन पर अभी कब्जा नहीं लिया था। उस ज़मीन को ब्रजेश ही जो उसका कब्जा था वही बो रहा था पहले की तरह।
समय सबका एक सा नहीं होता, हर किसी का अंत निश्चित होता है, क्योंकि जो इस दुनिया में आया है उसको यह दुनिया भी छोड़कर जानी होती है। चौधरी साहब की अब उम्र पूरी हो चली थी और बुढ़ापे का शरीर था। जावेद की सेवा में कोई कसर नहीं थी। जावेद की सेवा से उन्हें जिंदगी के कई वर्ष और मिल गए थे। उम्र का असर अब शरीर पर भारी पड़ने लगे था। जावेद की सेवा के बीच ही चौधरी साहब ने इस नश्वर संसार को छोड़कर परलोक सिधार गए। जावेद के परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट गया। चौधरी साहब की छत्र छाया में वे फल फूल रहे थे। चौधरी साहब का आशीर्वाद फलीभूत हो रहा था। जावेद ने अपने अब्बू का इंतकाल तो देखा नहीं था, लेकिन चौधरी साहब के जाने से उसे महसूस हुआ जैसे उसके अब्बू आज उसे छोड़कर चले गए। जावेद ने ही वैदिक रीति रिवाज के अनुसार अपने अब्बू का दाह संस्कार किया। जावेद ने उन्हें मुखाग्नि दी। जावेद ने ही तेरह दिन का शोक पर बैठा। तेरहवें दिन चौधरी साहब की आत्मा की शांति के लिए जावेद ने हवन यज्ञ पर बैठा। हवन यज्ञ के बाद ब्रह्म भोज का आयोजन था। जावेद ने चौधरी साहब की ख्याति को देखते हुए एक बड़े ब्रह्म भोज का आयोजन किया। क्षेत्र के सभी सम्मानित व्यक्तियों को निमंत्रण भेजे गए। चौधरी साहब के पूरे गांव को भी बुलाया गया। गांव के साथ साथ ब्रजेश का पूरा परिवार भी चौधरी साहब के यहाँ ब्रह्म भोज में सम्मिलित हुआ। गांव वालों की तरह ब्रजेश का परिवार भी दावत खाकर वापस चला गया। चौधरी साहब की मृत्यु के पश्चात जावेद ने फसल कटने का बैसाख तक का इंतजार किया। बैसाख में फसल कटकर खेत खाली हो गए। जावेद ने चौधरी साहब की जमीन पर अपना दावा ठोक दिया। ब्रजेश से मिलकर उसने बताया कि ब्रजेश, अब यह जमीन मेरी है, आप भविष्य में अब इस पर खेती ना करें। जावेद के शब्द सुनकर ब्रजेश के पैरों से जमीन सरक गई। वह गुस्सा होकर बोला, तेरे बाप की है क्या जो तू मुझे नसीहत देने चला आया? दोबारा ऐसे शब्द बोले तो मैं तेरी हड्डी पसली तोड़ दूंगा। जावेद बोला, मेरे बाप की भी है और मेरे पास बैनामा भी है। इस जमीन का मैं मालिक हूँ, इसलिए तुम्हें सलाह दे रहा हूँ, अब इस जमीन पर हल नहीं चला सकते। जावेद ने बिल्कुल शांत स्वभाव से कहा। तब ब्रजेश जो बोला, ऐसे फर्जी बैनामा लेकर ना जाने कितने घूमते हैं। जमीन मेरे बाप की है और इसका एकमात्र वारिस मैं हूँ। ब्रजेश ने भी अपना फैसला सुना दिया। तब जो वह कहने लगा, जावेद, मेरा बैनामा फर्जी नहीं है ब्रजेश। रही बात तुम्हारा बाप, तो उसी दिन मेरा बाप हो गया था ब्रजेश, जिस दिन तुम्हारी पत्नी ने उन्हें पाँच हजार रुपये में बेच दिया था। मैं अपने बाप की संपत्ति पर कब्जा लेने आया हूँ और लेकर रहूंगा। तब ब्रजेश गुस्से में बोला, तेरी देही मसाला मांग रही है तो आ जाना। दूसरे के बाप को अपना बाप कहते से संपत्ति नहीं मिलती। इस तरह तो चाहे जो भी किसी को अपना बाप बनाकर संपत्ति हड़प सकता है। अपने बाप का मैं इकलौता पुत्र हूँ, मैं ही संपत्ति का उत्तराधिकारी हूँ। अब तो मैं जा रहा हूँ, जो जावेद बोला, कल तुम्हारे दरवाजे पर पंचायत बिठाऊँगा। पंचायत जो निर्णय देगी मुझे मंजूर है। ब्रजेश के तेवर देखकर जावेद यह तो समझ गया कि यह इतने आराम से ज़मीन छोड़ने वाला नहीं है। जावेद के पास बैनामा था। उसे पूरा विश्वास था कि पुलिस बल से भी मैं ज़मीन ले लूँगा। उससे पहले पंचायत की बात ही यह मान ले तो अच्छा है। ब्रजेश को भी पूरा विश्वास था कि मैं ही चल अचल संपत्ति का एकमात्र वारिस हूँ और पंचायत में यह मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। पंच भी पैतृक संपत्ति का अधिकारी मुझे ही देंगे। चार साल रोटी खिलाने की कीमत में क्या इसे पूरी ज़मीन दे दूँ? चला आया ज़मीन लेने जैसे इसके बाप की है। दूसरे दिन सुबह ही जावेद ने ब्रजेश के दरवाजे पर पंचायत बिठा दी। कुछ लोग उसके साथ भी आए थे। कुछ प्रतिष्ठित लोग ब्रजेश के गाँव के भी बुला लिए। गाँव प्रधान भी पंचायत में बुला लिए। चौधरी साहब के चौबारे पर पंचायत बैठ गई। ब्रजेश ने पंचों के बैठने के लिए चबूतरे पर ही चारपाइयाँ डाल दी थी। चौधरी साहब के जमाने में तो हर समय चारपाइयाँ पड़ी रहती थी, पंचायतें होती रहती थी। बाकी समय सरकारी कर्मचारी चारपाइयों पर पड़े रहते थे। चौधरी साहब के जाने के बाद यह सब खेल ही बिगड़ गया। चौबारे के छप्पर पर फूस भी नहीं रहा। चबूतरे पर भी जगह जगह घास उगाई थी। कई साल बाद आज चौबारे पर भीड़ इकट्ठा हुई थी। कुछ आमंत्रित पंच लोग थे तो कुछ तमाशबीन। अब चौधरी साहब की ज़मीन के दो दावेदार थे, पहला ब्रजेश और दूसरा जावेद। ब्रजेश चौधरी साहब का अपना खून था। दादा लाई संपत्ति पर उसका एकाधिकार समझता था। वहीं एकमात्र चौधरी साहब की संतान था। जावेद भी चौधरी साहब का मानस पुत्र था। अपने जीवन के अंतिम समय में चौधरी साहब की चल अचल संपत्ति जावेद के नाम बैनामा कर गए थे। पंचायत ने अपनी कार्रवाई शुरू कर दी। दोनों पक्षों में तर्क वितर्क कुतर्क तक पहुँच गए। पंचों ने हस्तक्षेप करके दोनों को रोका, अन्यथा बात हाथापाई तक पहुँच जाती। पंचों ने दोनों पक्षों को अपना अपना पक्ष रखने का समय दिया। ब्रजेश पहले शुरू हो गया। ब्रजेश का तर्क तो पंचों को पहले से ही मालूम था। ब्रजेश ही रत जो चौधरी साहब का एकमात्र पुत्र था, इसलिए संपत्ति पर अपना दावा जता रहा था। चार साल चौधरी साहब की सेवा जावेद ने की थी, उसकी कीमत वह देने को तैयार था, उसके बदले लेकिन ज़मीन नहीं। जावेद का तर्क था कि वह तो चौधरी साहब को मरणासन अवस्था में खरीद कर ले गया था। सविता ने कटरा समझकर पाँच हज़ार में बेचा था। पाँच हज़ार में खरीद कर मैंने अपना अब्बू समझकर अस्पताल में भर्ती कराया और उनको अपना अब्बू समझकर उनके स्वस्थ होने पर अपने घर ले गया। मैंने अपने परिवार के साथ अपने अब्बू की सेवा की। अब्बू भी उसे अपना घर समझते थे, मुझे अपना बेटा, बच्चों को पोता पोती से कभी कम नहीं समझा। उन्होंने संपत्ति के लिए यह सब नौटंकी कर रहा। ब्रजेश बीच में ही बोल पड़ा, यह तो लालची है, इसने मेरे पिता से जबरदस्ती की होगी, यह संपत्ति के लिए मेरे बाप को अपने घर ले गया।
तब वह कहने लगा, संपत्ति के लिए नौटंकी नहीं है, संपत्ति तो मेरी ही है, मैं ही संपत्ति का कानूनी मालिक हूँ। वैसे तो ब्रजेश मुझे पंचायत का फैसला स्वीकार है, अगर यहाँ बात नहीं बनती है तो मैं पुलिस का सहयोग लेने में भी पीछे नहीं हटूंगा।